देश में बेरोजगारी का लेवल ये है फ्रेंड्स कि अगर कोई भर्ती एडहॉक पर आती है, कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भी आती है, तो उसके लिए बहुत बड़ी संख्या में बेरोजगारों की भीड़ उमड़ पड़ती है। मुंबई में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला जब मंगलवार 16 जुलाई को अंधेरी ईस्ट में उस समय अफरा तफरी का माहौल देखने को मिला जब हजारों की संख्या में नौकरी चाहने वाले लोग एआई एयरपोर्ट सर्विसेज लिमिटेड के द्वारा आयोजित वॉक इन इंटरव्यू के लिए पहुंच गए। अनऑफिशियल डेटा यहाँ पर यह है कि कुल 1800 पद हैं और उसके लिए लगभग 15,000 लोग पहुंचे थे, लेकिन अनऑफिशियल डेटा जैसा कि यहाँ पर इंडिया टुडे की वेबसाइट पर लिखा गया है कि यूनियन का दावा है कि 15,000 नहीं बल्कि 50,000 आवेदक आए थे। एआई एयरपोर्ट सर्विसेज लिमिटेड ने अप्रेंटिस पद के लिए 2216 रिक्तियां थी और आवेदकों से कहा गया कि वे अपना बायोडाटा जमा कर दें, क्योंकि इतनी बड़ी संख्या को देखकर जो वहाँ पर मैनेजमेंट था उसके हाथ पांव फूल गए और उनको पुलिस का सहारा लेना पड़ा। तो स्थिति ये है कि पूरे के पूरे भारत में जब भी कहीं पर कोई वैकेंसी आती है तो इस लेवल का कयास, इस लेवल की भीड़ देखने को मिल जाती है। एविएशन इंडस्ट्री एम्प्लॉयज़ गिल्ड के महासचिव जॉर्ज अब्राहम ने कहा कि भर्ती प्रक्रिया का प्रबंधन कुप्रबंधित था तथा दावा किया गया कि साक्षात्कार के लिए पचास हज़ार नौकरी चाहने वाले लोग आए थे। अब्राहम ने कहा कि मेरे सूत्रों के अनुसार लगभग पचास हज़ार लोग वहां आए थे। हमने कंपनी को इस तरह के अभियान के खिलाफ चेतावनी दी थी। वहां एक किलोमीटर लंबी कतार थी, पुलिस को बुलाना पड़ा। आवेदकों से कहा गया कि वे अपना आवेदन छोड़ दें, उन्हें बाद में बुलाया जाएगा। इसमें सत्रह सौ छियासी अप्रेंटिस और सोलह यूटिलिटी एजेंट के पद खाली हैं। ये लोगों में बेरोजगारी को दर्शाता है। तो आपने देखा कि विगत कई वर्षों से बेरोजगारी को खत्म करने का दावा सरकारों के द्वारा किया जा रहा है, लेकिन वास्तविकता ये है कि अगर कहीं पर एक भी सीट खाली होती है तो उसके लिए कम से कम दस हज़ार आवेदन तक चले जाते हैं। आपने देखा होगा कि आज से कई साल पहले यूपी में चपरासी की वैकेंसी आई थी और उसके लिए इतनी बड़ी संख्या में आवेदन हुए थे कि ये जो पूरी पूरी प्रक्रिया थी उसको ही स्थगित करना पड़ गया था। तो फ्रेंड्स, इन पदों के लिए न्यूनतम योग्यता क्या थी? वो थी एसएससी दसवीं पास और अधिकतम आयु तेईस वर्ष थी। वेतन था बाईस हज़ार पाँच सौ तीस रुपये। लेकिन इसके लिए भी मतलब यह पद तीन साल के निश्चित अवधि के अनुबंध के आधार पर था, लेकिन इसके बावजूद ये भीड़ यहाँ पर देखने को मिली और इससे ये पता चलता है कि लोगों में किस कदर बेरोजगारी का डर समा गया है और लोग नौकरी के लिए किस कदर प्रयास कर रहे हैं, किस कदर पागल हैं। और बाईस हज़ार रुपये की नौकरी के लिए भी इतनी बड़ी भीड़ का जमा होना ये निश्चित रूप से ये दर्शाता है कि लोग किसी प्रकार से अपना जीवन यापन करने के लिए कोई भी नौकरी करने के लिए फ़िलहाल तो तैयार हैं। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, खबर है कि झारखंड के द्वारा टीईटी परीक्षा का आयोजन कराने के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है। यह विज्ञापन लगभग सात सालों के बाद जारी किया गया है। यहाँ पर एक अच्छी खबर यह है कि झारखंड टीईटी में आप भारत के किसी भी राज्य से हों, आप आवेदन कर सकते हैं। यानी कि जो आगामी भर्तियाँ आएंगी झारखंड में, उसमें सभी स्टेट अलाउ होंगे। तभी तो यहाँ पर सभी को अलाउ किया जा रहा है, क्योंकि जब पात्रता सभी की होगी, ऑल ओवर इंडिया के सभी स्टेट से होगी, तो आवेदक भी ऑल ओवर इंडिया के सभी स्टेट से रहेंगे। तो वांछित अर्हता और योग्यता में भारत का नागरिक हो, और ये जो परीक्षा ली जाएगी बिल्कुल वही है जैसा कि आपने U P T E T, C T E T के दौरान दिया था, बिल्कुल वही पैटर्न है, पैटर्न में कोई बदलाव नहीं है। क्वेश्चन पेपर भी बिल्कुल वैसे ही रहेगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। पेपर वन और पेपर टू में जो एग्ज़ाम पैटर्न है वही है, ढाई घंटे का पेपर होगा और बिल्कुल उसी प्रकार से प्रश्न आएंगे, तीस तीस प्रश्न आएंगे अलग अलग सेक्शन से, जिस प्रकार यूपी में और सी टी ई टी में आते हैं। तो यहाँ पर उस पर अलग से डिस्कस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स, जो लोग आवेदन करना चाहते हैं वो लोग कब से आवेदन कर सकते हैं, तो तेईस जुलाई से आवेदन की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो जाएगी और ये चलेगी बाईस अगस्त तक। कहाँ पर आप आवेदन करेंगे, तो इसके लिए आप J A C dot Jharkhand dot G O V dot in slash J C पर जाकर आप आवेदन कर पाएंगे। और इसके बाद जो एलिजिबिलिटी आपको प्राप्त होगी उसके आधार पर आप सहायक शिक्षक और उर्दू सहायक शिक्षक पद के लिए आवेदन कर पाएंगे। तो यह एकमात्र योग्यता परीक्षा है और ऐसा नहीं है कि इसके बाद आपको नौकरी मिल जाएगी। नौकरी के लिए तो फिर से परीक्षा होगी, जैसे कि यूपी में पहले टीईटी होती है, उसके बाद सुपर टीईटी की परीक्षा करवाई जाती है। यहाँ पर आप लोगों को सामान्य मतलब एक मन में सवाल और आ रहा होगा कि फ़ीस कितनी है, तो फीस थोड़ी सी ज़्यादा यहाँ पर है। और एक बात और भी है कि क्वालिफाइंग के लिए क्राइटेरिया थोड़ा सा चेंज है। जैसे कि सामान्य जाति के जो लोग हैं उनको प्रत्येक खंड में कम से कम चालीस प्रतिशत अंक लेकर आना है, ऑल ओवर साठ प्रतिशत अंक लेकर आना है। तो फाइनल क्वालिफाइंग तो वही है, जैसे कि एक सौ पचास में नब्बे अंक, एक सौ पचास में बयासी अंक। लेकिन यहाँ पर अगर देखें तो बाकी जो चेंजेज हैं उसमें यह है कि सेक्शन वाइज कट ऑफ भी यहाँ पर लागू किया गया है और नेगेटिव मार्किंग होगी नहीं। परीक्षा शुल्क अगर आप एक पेपर देते हैं, जनरल कैटेगरी के हैं या फिर ओबीसी कैटेगरी के हैं या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के हैं, तो एक पेपर का आपको तेरह सौ रुपये देना पड़ेगा। दोनों पेपर का छब्बीस रुपये बनता है, लेकिन दोनों पेपर अगर आप देंगे तो मात्र पंद्रह सौ रुपये ही फीस आपको जमा करनी पड़ेगी। इसके अलावा अगर आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, आदिम जनजाति वगैरह से हैं तो आप देख सकते हैं कि फ़ीस थोड़ी सी यहाँ पर कम है, ठीक है। और शुल्क की धनराशि जमा करने के पश्चात उक्त धनराशि वापस नहीं होगी। तो जो लोग यहाँ पर आवेदन करना चाहते हैं आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की जो प्रक्रिया है ये शुरू हो रही है तेईस जुलाई से और ये नोटिफिकेशन आपको कहाँ पर मिलेगा तो study with Gyan Prakash dot com पर इसे मैं अपलोड कर दूंगा। आप सिंपली जाकर इसे वहाँ पर चेक कर सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हो गई दो खबरें जो कि काफ़ी अहम हैं। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश में फ़िलहाल बेसिक स्कूलों में जो डिजिटल अटेंडेंस की बात की गई थी, फ़िलहाल तो सरकार ने उसे पोस्टपोन कर दिया है, लेकिन उसके बावजूद इसका विरोध हो रहा है क्योंकि ये नियम लागू ये किया गया है कि जो शिक्षक होंगे वो डिजिटल अटेंडेंस तो नहीं देंगे लेकिन selphy अपलोड करेंगे। तो शिक्षक न रजिस्टर ऑनलाइन भरेंगे और ना ही selphy भेजेंगे। कर्मचारी संयुक्त मोर्चा ने घोषणा की कि कहा विभाग डिजिटलाइजेशन का आदेश ही वापस ले। ठीक है, तो यहाँ पर ये मांग की जा रही है कि भैया ऑनलाइन हम कुछ नहीं करेंगे, हम ऑफलाइन ही करेंगे। और फ़िलहाल तो आपने कह दिया था कि चलो ठीक है, डिजिटल अटेंडेंस नहीं, आप लोग selphy भेज दो, तो हम selphy भी नहीं भेजेंगे और ये हमारी निजता का उल्लंघन है। ठीक है, ये कह रहे हैं कि यह हमारी निजता का उल्लंघन है। डिजिटल उपस्थिति अगले आदेश तक स्थगित है, ऐसे में शिक्षकों से selphy मांगना न्यायोचित नहीं है। तो ये मांग यहाँ पर रखी जा रही है। और फिलहाल एक खबर यहाँ पर और भी है, लेकिन उसके पहले आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश या फिर बिहार या फिर उत्तर प्रदेश के जो पड़ोसी राज्य हैं वहाँ पर किसी भी लेवल की जो प्रतियोगी परीक्षाएं आयोजित हो रही हैं, मैं लगभग सबके क्वेश्चन पेपर देखता रहता हूँ। और एक बात मैं यहाँ पर बिल्कुल स्पष्ट आप लोगों से कहना चाहूँगा कि जो जीएस और जीके के प्रश्न आते हैं वो अक्सर रिपीट हो रहे हैं, खासतौर से करंट अफेयर के प्रश्न तो ज़्यादातर रिपीट हो रहे हैं। थोड़ा सा चेंज है लेकिन प्रश्न वही हैं। आपने अगर देखा होगा, अभी हाल ही में मैंने अपलोड किया था असिस्टेंट टाउन प्लानर की आंसर की, उसमें कुल मिला के जो 50 प्रश्न जीएस के थे, और अब यूके पीसीएस की जो परीक्षा हुई है 14 जून को, उसका भी हल पेपर में यहाँ पर मैंने अपलोड कर दिया है। तो दोनों का पेपर जब मैं हल कर रहा था तो मुझे यही लग रहा था कि क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं, और इसी वजह से मैं आप लोगों से कहता हूँ कि अगर प्रतियोगी परीक्षाओं में आप चाहे यूपी से हो, बिहार से हो, उत्तराखंड से हो, कहीं से भी हो, तो जो भी प्रतियोगी परीक्षाएं हो रही हैं आपके स्टेट में, अगल बगल के स्टेट में, तो क्वेश्चन पेपर में जो जीएस का प्रश्न है उसको आप ज़रूर देखा करें। और इस लिहाज से ये जो वीडियो अपलोड किया गया है यूकेपीएससी पीसीएस सर्वशुद्ध हल प्रश्न पत्र, ये वीडियो आपके लिए मैं रेकमेंड करता हूँ, इसको जरूर देखें। कुल मिला के 150 प्रश्न हैं, लेकिन बहुत सारे प्रश्न रिपीटेड हैं जो कि यूपी यूपीपीएससी के द्वारा जो अभी असिस्टेंट टाउन प्लानर एग्जाम में पूछे गए थे। तो इस प्रकार से ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और अगर आप प्रतियोगी परीक्षाओं में अच्छा प्रदर्शन करना चाहते हैं तो ऐसे वीडियोज़ बिल्कुल भी मिस ना किया करें। देखो, नीट के लिए जो दोबारा से रिजल्ट जारी हुए हैं वो काफ़ी चौंकाने वाले हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो राजकोट के 12 अभ्यर्थियों को 70 से अधिक अंक मिले हैं। बिल्कुल इसी प्रकार, मतलब जैसा कि आप समझ पा रहे होंगे कि जैसे गुजरात के राजकोट के स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग केंद्र पर परीक्षा देने वाले उन्नीस सौ अड़सठ अभ्यर्थियों में पचासी फीसदी से ज़्यादा के अंक कट ऑफ से अधिक हैं। थोड़ा डिटेल आप देखेंगे तो यहाँ पर एक बात तो सामने आ रही है कि अलग-अलग स्कूलों में रिजल्ट ज़्यादा और कम हो रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है, यह एक बड़ा सवाल उठता है। जैसे कि अगर बात करें तो राजकोट का जो विद्यालय है यहाँ पर 12 छात्रों को 700 से अधिक अंक मिले हैं। एक छात्र को 720 में 720 अंक हैं, जबकि दो को 710 हैं, चार को 705, एक को 704, एक को 701, तीन को 700 अंक मिले हैं, मतलब सब 700 के पार हैं। 240 छात्रों को 600 से अधिक अंक मिले हैं, इसमें 148 को 605 से 700 के बीच अंक हासिल हुए हैं। वहीं यूपी के लखनऊ में एस डी एस एन महाविद्यालय केंद्र के 45 से अधिक छात्रों ने 600 में अधिक अंक हासिल किए हैं। हालांकि इनके अंक जो हैं वो 700 से तो कम हैं। हरियाणा के हरदयाल स्कूल समेत तीन की सर्वाधिक शिकायतें। तो हरियाणा में बहादुरगढ़ के हरदयाल पब्लिक स्कूल के अलावा झारखंड के हजारीबाग स्थित ओएसिस पब्लिक स्कूल और गुजरात में गोधरा स्थित झालाराम इंटरनेशनल स्कूल में गड़बड़ी का सबसे अधिक शिकायतें थीं। सुप्रीम कोर्ट ने दखल देते हुए अनुकंपा अंक रद्द कर दिए थे। हरियाणा, गुजरात, चंडीगढ़, छत्तीसगढ़ और मेघालय के छः छः केंद्रों के पंद्रह अभ्यर्थियों की दोबारा परीक्षा कराने के आदेश दिए गए थे। इसमें करीब 800 छात्र परीक्षा में दोबारा से शामिल हुए हैं। तो ये सारी अपडेट है फ्रेंड्स, और मैं आप लोगों से कहता हूँ कि करंट अफेयर आप लोग बिल्कुल मिस मत किया करिए। करंट अफेयर की डेली क्लासेज आपके इसी चैनल पर चलाई जाती हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहता है, या फिर आप अंत में मतलब थोड़ी देर के बाद आप आया कर चैनल पर आपको नया वीडियोस देखने को मिल जाएगा। पाँच से सात मिनट का वीडियो होता है, लेकिन ये करंट अफेयर का कंप्लीट सोल्यूशन है। और रही बात पीडीएफ की, तो पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। मैं आप लोगों से कहूँगा कि प्रतिदिन करंट अफेयर कम से कम एक सप्ताह का आप ज़रूर पढ़ें। अगर आपके पास अपना नोट्स नहीं है तो हमारा नोट्स आप इस्तेमाल करें। एक सप्ताह का करंट अफेयर आप प्रतिदिन पढ़ेंगे, करंट अफेयर में आपको कोई भी दिक्कत कहीं पर भी नहीं आने वाली, किसी भी लेवल की परीक्षा हो। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हमें आगे दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।